ऑनलाइन कक्षा में आपका स्वागत है। आज हम सामान्य ज्ञान में हमारा पाठ दो, हमारे महान नायक, कुछ ऐसे महान पुरुष हैं, उनके बारे में इस पाठ में हम पढ़ेंगे कि उन्होंने हमारे देश के लिए क्या-क्या अच्छे काम किए हैं और हमें आज़ादी दिलाने में उनका क्या रोल था, वो हम इसमें देखेंगे। ठीक है बच्चों, तो एक एक करके हम सबके बारे में पढ़ेंगे। पहला है मोहनदास करमचंद गांधी। मोहनदास करमचंद गांधी, गांधी जी नाम सुना होगा आप सबने। आपको राष्ट्रपिता कहा जाता है, प्यार से इन्हें बापू भी कहते हैं। आप सत्य, अहिंसा और प्रेम के प्रबल समर्थक हैं। इनको हम राष्ट्रपिता के नाम से भी जानते हैं, फादर ऑफ नेशन कहा जाता है इनको। प्यार से हम इन्हें बापू कहते हैं। सब जने इनको प्यार से क्या बोलते हैं? बापू। आप सत्य, अहिंसा और प्रेम के प्रबल समर्थक हैं। इनो ये किसके प्रति ज्यादा इन्होंने काम किया था? सत्य, अहिंसा और प्रेम के प्रबल समर्थक हैं। दूसरा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हमारे भारत देश के प्रथम राष्ट्रपति थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कौन है? हमारे देश के प्रथम राष्ट्रपति थे। दूसरा, तीसरा है सरदार वल्लभ भाई पटेल। सरदार वल्लभ भाई पटेल को लौह पुरुष के नाम से जाना जाता है। ये भारत के प्रथम गृह मंत्री और उप प्रधानमंत्री थे। ये भारत के प्रथम गृह मंत्री और उप प्रधानमंत्री थे और इन्हें लौह पुरुष यानी आयरन मैन के नाम से जाना जाता है। पंडित जवाहरलाल नेहरू, इनके बारे में भी आपने सुना ही होगा। पंडित जवाहरलाल नेहरू हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री थे। कौन थे? प्रथम प्रधानमंत्री थे। बच्चे इन्हें प्यार से चाचा नेहरू पुकारते थे। बच्चे इन्हें क्या कहते थे प्यार से? चाचा नेहरू के नाम से जानते थे। फिर है रविंद्रनाथ टैगोर। रविंद्रनाथ टैगोर किसके रचयिता हैं? राष्ट्रीय गान के। आप जनगण मन गाते हो School में, किसने लिखा है उसको? रविंद्रनाथ टैगोर ने। ये भारत के प्रथम नोबेल पुरस्कार के विजेता थे। ये क्या थे? कवि थे। ये भारत के प्रथम नोबेल पुरस्कार विजेता कवि थे।
इन्होंने कोलकाता में शांति निकेतन की स्थापना की और गीतांजलि नामक कविता संग्रह की रचना की थी। इन्होंने क्या किया था? कल कोलकाता में शांति निकेतन की स्थापना की और इन्होंने गीतांजलि नामक एक संग्रह की रचना की थी। फिर है सुभाष चंद्र बोस। सुभाष चंद्र बोस, इन्होंने क्या किया था? इन्होंने आजाद हिंद फौज की स्थापना की थी। इन्हें, इन्होंने क्या नारा दिया था? तुम मुझे तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आजादी दूंगा। ये नारा किसका है? सुभाष चंद्र बोस का। फिर है इंदिरा गांधी। ये पंडित जवाहरलाल नेहरू की सुपुत्री हैं। कौन है इंदिरा गांधी? पंडित जवाहरलाल नेहरू की सुपुत्री हैं। ये भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री बनी थी। ये क्या थी? भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री। ये पाठ हमारा यहीं खत्म होता है। वापस से हम एक बार रिवाइज करते हैं, दोहराते हैं। सबसे पहला है मोहनदास करमचंद गांधी। इनको हम राष्ट्रपिता के नाम से जानते हैं। इन्हें बच्चे प्यार से बापू कहते हैं और ये सत्य, अहिंसा, प्रेम के प्रबल समर्थक हैं। इन्होंने आज आजादी के लिए सत्य और अहिंसा सबसे महत्वपूर्ण मानी थी। दूसरा है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारत के प्रथम राष्ट्रपति हैं। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारत के प्रथम राष्ट्रपति हैं। सरदार वल्लभ भाई पटेल। सरदार वल्लभ भाई पटेल लौह पुरुष के नाम से जाने जाते हैं और ये भारत के प्रथम गृह मंत्री और उप प्रधानमंत्री थे। पंडित जवाहरलाल नेहरू। पंडित जवाहरलाल नेहरू देश के प्रथम प्रधानमंत्री और थे और बच्चे इन्हें चाचा नेहरू के नाम से जानते थे। दूसरा है रविंद्रनाथ टैगोर। ये भारत के प्रथम नोबेल पुरस्कार के विजेता थे। इन्होंने कोलकाता में शांति निकेतन व गीतांजलि नामक कविता संग्रह की स्थापना की थी या रचना की थी। सुभाष चंद्र बोस। सुभाष चंद्र बोस ने आजाद हिंद फौज की स्थापना की थी और इन्होंने ये नारा दिया था, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा। और इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी क्या थी? पंडित जवाहरलाल नेहरू की सुपुत्री थी और ये भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री थी। आप सब इनको अपनी पुस्तक से एक बार फिर से पढ़ना।
ठीक है, अगला पाठ हम अगली कक्षा में पढ़ेंगे। धन्यवाद।